Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में। मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज में एक बहुत ही बड़ा BreakOut आने वाला है, अभी आया नहीं है, एक छोटा BreakOut ऑलरेडी मुकम्मल हो चुका है और बट अभी एक बहुत ही बड़े चार्ट पर एक बहुत बड़ा BreakOut आएगा और उसके बाद इसमें बहुत ज़बरदस्त रैली देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल चिपक के बने रहिएगा एंड तक और बिल्कुल मिस आउट मत कीजिएगा वो लेवल्स जहाँ पर कि ये BreakOut आने वाला है। हालांकि बहुत दूर नहीं है, थोड़ी सी भी अगर चाल आती है तो वो BreakOut भी मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद बड़ी चाल के लिए भी आप इसमें रेडी हो सकते हैं। तो बिल्कुल वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हैं और अपने रडार पर रखिएगा मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज। इसी के तर्ज पर हमने पहले भी बात की है। इनफैक्ट कल परसों मैंने वीकेंड पर आपको स्ट्राइड्स के बारे में बताया, बजाज फिनसर्व के बारे में बताया और थोड़े दिन पहले ही साइबर टेक सॉफ्टवेयर के बारे में बताया। आज भी देखिए कितना ज़बरदस्त साइबर सॉफ्टवेयर, साइबर टेक सॉफ्टवेयर चला है। तो ये सारे ही स्टॉक्स, बजाज फिनसर्व भी अच्छा चला है, स्ट्राइड्स भी चला है, साइबर टेक भी अच्छा चला है। तो बहुत ही अच्छे चार्ट पैटर्न्स बने हुए हैं और अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए आप अगर चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया है तो क्विकली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, सो that जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। आज बात कर लेते हैं मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में। मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज में आपको एक छोटा सा inverse head and shoulder pattern दिख रहा होगा, मैं आपको बना के भी दिखा देता हूँ अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो। हम्म, ये इनवर्स हेड एंड शोल्डर कैसे बन रहा है आप देखेंगे तो यहाँ पर इसका लेफ़्ट शोल्डर, ये इसका हेड, ये इसका राइट शोल्डर और ये इसका BreakOut. तो आप देख सकते हैं inverse head and shoulder pattern का BreakOut ऑलरेडी आ चुका है। कहाँ पर आया है BreakOut? ये BreakOut ऑलरेडी आया है वन ज़ीरो सेवन फोर के आसपास। तो यहाँ पर ही BreakOut है और अगर आप देखते हैं one zero seven four, one zero eight zero के आसपास तो फिर मतलब ऑलमोस्ट ग्यारह सौ रुपये, हाँ ग्यारह सौ रुपये के आसपास मान लीजिए, वन ज़ीरो एट ज़ीरो मान लीजिए। तो इसमें अगर आप देखते हैं तो एक बहुत ही बढ़िया चाल देखने को मिल रही है। और अब इसमें क्या करें, इसमें आपको देखने को मिलेगी कहाँ तक आपको चाल देखने को मिल सकती है, बारह सौ बीस, बारह सौ साठ, सॉरी twelve hundred and sixty rupees तक की चाल देखने को मिल सकती है और ट्वेल्व सिक्सटी की चाल के लिए बिल्कुल इसमें वेट किया जा सकता है। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर अगर आप इस पोजीशन में बने हुए हैं तो बिल्कुल बने रहिएगा। स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, स्टॉप लॉस अब थोड़ा सा दूर है, वन ज़ीरो सिक्स थ्री के आसपास का स्टॉप लॉस है जो कि इसका ट्वेंटी डेमा है, और या फिर इसमें वन ज़ीरो फोर फाइव का स्टॉप लॉस है जो इसका फिफ्टी डेमा है।
तो हालांकि 50 डेमा पर इसने काफ़ी बार सपोर्ट लिया है और बट लास्ट जो इसने लो लगाया था, अभी हायर हाइज हायर लोज बना रहा है ये, तो इसका जो लास्ट लो था वो था वन ज़ीरो थ्री फाइव के आसपास का, और 1035 का भी एक स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा कि अगर ये इस लो को तोड़ता है तो फिर इसमें 1031 का है, सॉरी 1031 का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा, क्योंकि ये अगर लो तोड़ता है तो फिर ये हायर हाइज हायर लोज वाला जो श्रृंखला है वो ख़त्म हो जाएगी, वो इसको नेगेट कर देगा Breakout को, और फिर ये नीचे आ भी सकता है। तो 1030 का स्टॉप लॉस अच्छा कायदे का स्टॉप लॉस है। ट्वेल्व हंड्रेड एंड सिक्सटी का एक फर्स्ट टारगेट है आपको देखने को मिलेगा, बट उससे पहले एक और जो जो टारगेट है या फिर इसमें जो कि रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा वो करेगा 1131 का। 1131 निकल जाता है तो फिर इसमें 1260 तक की चाल देखने को मिल सकती है max Financial Services में। और अगर आप आरएसआई भी देखते हैं तो 60 के आसपास का आरएसआई ऑलरेडी पहुंच चुका है आज के सत्र में। आज और कल दो दिन में अच्छी रैली दिखाई है इसने। कल भी साढ़े तीन परसेंट का रिटर्न दिया था, आज भी साढ़े तीन परसेंट का रिटर्न दिया है, तो ऑलमोस्ट अपना सात परसेंट का रिटर्न दे चुका है दो दिन में। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिएगा, फ्राइडे को भी अच्छा चला था और आज भी अच्छा चला है। तो अब ये one zero one one three zero के आसपास का ध्यान रखिएगा, वन वन थ्री ज़ीरो के ऊपर निकलता है तो इसमें आप फ्रेश एंट्री भी बना सकते हैं, अभी भी एंट्री बना सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। चार्ट पैटर्न्स बढ़िया है, आरएसआई भी आपको इंडिकेट कर रहा है कि अब इस ये जो इसमें रैली है वो रैली स्टार्ट हो रही है। तो जितना रिट्रेसमेंट होना था वो रिट्रेसमेंट ऑलरेडी हो चुका है और अब इसमें फ्रेश लेग ऑफ रैली आ गई है। तो ये हो जाता है इसमें जो है डेली का चार्ट। अब एक बार इसको वीकली के चार्ट पर भी देख लेते हैं, वीकली के चार्ट पर कैसा प्लेस्ड है। तो वीकली के चार्ट पर आपको दिखेगा कि ये जो एक थोड़ा सा छोटा करके दिखाता हूँ मैं आपको, स्क्वीज़ करता हूँ चार्ट को तो आपको दिखेगा एक ये लेवल है जो कि है वन वन फोर एट। ये वन वन फोर एट वाला जो लेवल है ये इसने कब छुआ था? ये वन वन फोर एट इसने छुआ था नाइनटीन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। तो कितने साल हो गए? तीन साल पुराना ये Breakout आएगा अगर वन वन फोर एट को तोड़ देता है तो। और वन वन फोर एट तोड़ते ही फिर इसमें ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगी और इसको कहाँ तक लेके जाएगी? तो नेक्स्ट जो टारगेट देखने को मिलेगा वो मिलेगा सिक्सटीन नाइन्टी तक का। और ये जो सिक्सटीन नाइन्टी का टारगेट कब मिलेगा? जब ये जिस दिन ये इलेवन फोर्टी एट के ऊपर चलना शुरू हो जाएगा, इलेवन फोर्टी एट के ऊपर चलेगा तो ये बिल्कुल picture perfect rounding bottom pattern का Breakout आ जाएगा और इसका जो नेक्स्ट पड़ाव देखने को मिलेगा वो मिलेगा सिक्सटीन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ का। तो सिक्सटीन नाइन्टी की जो चाल है उसके लिए आप बिल्कुल वेट कर सकते हैं। इलेवन फोर्टी एट के ऊपर अगर पोजीशन बनाते हैं तो और ज़्यादा अच्छा मोमेंटम चेज़ करने का मौका मिलेगा, बिकॉज अगर ये इलेवन फोर्टी एट का लेवल इसके लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा तो हो सकता है यहाँ से ही ये डबल टॉप ना बना दे, बिकॉज कई बार ये भी होता है क्योंकि अभी जो मार्केट चल रहा है काफ़ी ऊपर है अगर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आई तो यहाँ पर ही ये प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए 1148 के नज़दीक और फिर इसमें नीचे आना चाहिए। तो इसीलिए कह रहा हूँ जिस दिन भी इसके ऊपर चलना शुरू होगा, चाहे वो यहाँ आए यहाँ आए ये वाली जो रैली, या थोड़े दिन और लग जाएं, बट 1148 के ऊपर अगर जाएगा तो ही इसमें नई पोजीशन या फ्रेश एंट्री बनती है, अदरवाइज़ नहीं। तो 1148 के ऊपर जाता है तो 1690 के टारगेट के साथ बिल्कुल इसमें बने रह सकते हैं। आरएसआई अगर देखते हैं वीकली के चार्ट पर तो 62 का आरएसआई है, तो वीकली के चार्ट पर भी इसमें मोमेंटम आना शुरू हो गया। आरएसआई भी 60 के ऊपर पहुंच चुका है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। एक बार इसको मंथली के चार्ट पर भी क्विकली देख लेते हैं, मंथली के चार्ट पर कैसा प्लेस है। तो मंथली के चार्ट पर भी आपको सेम ही पैटर्न दिखेंगे और सेम ही चीज़ दिखेगी, क्योंकि इस मंथ में अगर आप देखते हैं ये जो सितंबर मंथ है इसका लो है 1076, तो 1076 का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा और इसमें बिल्कुल बने रहिएगा। अदरवाइज़ जो मैंने पहले स्टॉप लॉस बताया था वो स्टॉप लॉस भी अच्छे काम करेंगे और इसमें बिल्कुल बने रह सकते हैं। तो ये मंथली के चार्ट पर भी अच्छा इसमें पैटर्न बन रहा है और यही एक Rounding Bottom Pattern इसका BreakOut आने ही वाला है। तो Max Financial Services में वेट कीजिए, अभी ये BreakOut हुआ नहीं है, BreakOut होगा उसके बाद इसमें ज़रूर नई एंट्री के बारे में सोच सकते हैं। हालांकि कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जैसा मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, इसमें डिस्क्लेमर की तरह ध्यान रखिएगा, मेरी इसमें कोई पोजीशन नहीं है, बट हो सकता है पोजीशन बनाऊँ तो जो भी आप डिसीजन लीजिए financial advisor डिस्कस करके लीजिएगा, अदरवाइज़ नहीं। तो ये हो जाता है Max Financial Services का मंथली का चार्ट। मंथली के चार्ट पर भी अगर आप आरएसआई देखते हैं तो मंथली के चार्ट पर भी आरएसआई 62 का है। तो अभी हाल फिलहाल में ही पिछले कुछ दिनों में ही जो इसका आरएसआई का लेवल्स है वो 60 को क्रॉस किया है, तो अच्छा लग रहा है मेरे को चार्ट पर, कन्विक्शन आ रहा है। बट जैसे ही 1148 तोड़ेगा तो इसमें कन्विक्शन इसमें अच्छा हो जाएगा और इसमें ये जो BreakOut है वो भी मुकम्मल होने के बाद अगर पोजीशन लेंगे तो इसका रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि फिर आप 1148 के स्टॉप लॉस के साथ अपनी पोजीशन ले सकते हैं। तो आपको पता है 1148 के नीचे जाएगा तो हम निकल जाएंगे, 1148 के ऊपर जब तक चल रहा है तब तक इसको राइड करेंगे 1690 के टारगेट के लिए। तो ये हो जाता है मंथली का चार्ट। ये मेरा भी हो जाता है Max Financial Services पे। वीडियो कैसी लगी आप बिल्कुल मुझे बता सकते हैं और कमेंट, अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं मुझे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इसी तरह से मुझसे जुड़े रहिएगा। अगर चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल को क्विकली सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in next video. Thank you so much for watching this video.